सो, भाई लोग अब जो है लोग ये कह रहे हैं कि भैया हो गए हैं बायस्ड कर रहे हैं सिर्फ एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स का ही रिव्यू। ऐसा बिल्कुल नहीं है मेरे भाई लोग, ये चैनल बनाने का उद्देश्य यही था कि हर बजट के प्रोडक्ट्स जो है, जो भी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट होगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। और उसी सिलसिले में आज एक बढ़िया सा प्रोडक्ट लेकर आ गया हूं और अच्छे ब्रांड की तरफ से भी है। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि ये एपिसोड हम आगे और फर्दर प्रोसीड करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें दूसरे चैनल से अलग बनाकर न्यूट्रल, अनबायस्ड और बेबाक राय रखने में मदद करती है। That's being said, चलिए आज बात करते हैं EvoFox के Phantom Pro की बात TECH BOX HINDI के साथ। अच्छा दोस्तों, इस चैनल को इसी तरीके से बेबाक, न्यूट्रल, अनबायस्ड बने रखने के लिए आप भी जो है डायरेक्टली हमारी मदद कर सकते हैं। अगर आप कोई ऐसा कीबोर्ड, mouse, हेडफोन या फिर गेम पैड वगैरह कुछ भी खरीदते हो और लगता है इस कम्युनिटी को आपके खरीदने से हेल्प कर सकते हो, तो वो प्रोडक्ट में आप भेज सकते हो, हम उस पर रिव्यू बनाएंगे, इससे कम्युनिटी का भलाई भी होगा और साथ ही आप जीत सकते हो एक छोटा सा बढ़िया सा गिफ्ट हैम्पर। और साथ ही गिफ्ट की बात चली है तो हम ये कैसे भूल सकते हैं कि यहाँ पर आपने और हमने मिलकर सेटअप वॉर रच दिया है। अब ये जो वॉर है दोस्तों, ये फिलहाल के लिए तो खत्म हो चुकी है, लेकिन नया वाला वॉर शुरू होने वाला है। आप जो भी भाई लोग सेटअप अपना सबमिशन करना चाहते हो, हमारे Instagram handle at the rate TechBox Hindi official पे अपना जो पिक्चर है सेटअप का वो शेयर कर दो, हम उसे वोटिंग पर लगा देंगे। वोटिंग होगी इंस्टा पे, यूट्यूब पे, जिसे सबसे ज्यादा प्यार मिलेगा उसे मिल जाएगा एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। हाँ तो भाइयों, ये जो है आपको पैकेजिंग ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। पैकेजिंग जो है काफी प्रीमियम है, हालांकि हमारे पास आते आते यहाँ वियर एंड टीयर आपको देखने को मिल जाएगा। वैसे अगर पैकेजिंग देखा जाए तो सामने की तरफ आपको प्रोडक्ट का ग्राफिकल डिपिक्शन, EvoFox का लोगो और Phantom Pro इनका मॉडल नेम लगा हुआ है। साइड में भी आपको EvoFox देखने को मिल रहा है और पीछे हाईलाइटेड फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। अगर बात करें अगले साइड की तो यहाँ पे भी कुछ हाईलाइटेड फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए खोलते हैं इसे। और इस तरीके से स्लाइडिंग एक मैकेनिज्म है, इसको खोलेंगे और then यहाँ पर जो है आपको mouse का एक ओवरऑल थ्री डी प्रिंट जैसा एक उभार सा आपको देखने को मिलेगा। साथ ही नीचे काफी सारे डाउनलोड लिंक्स वगैरह देखने को मिल रहे हैं और साथ ही यहाँ पर भी अगेन प्रमोशन, ब्रांड प्रमोशन देखने को मिलता है। पीछे फिर एक थैंक यू लेटर और इस तरफ जो है आपको एक Phantom Pro की ब्रांडिंग अगेन देखने को मिलती है और इधर जो है आपको प्राइसिंग वगैरह देखने को मिल रहा है। चलिए बॉक्स को अब खोलते हैं। mouse इस तरीके से कुछ आएगा, बहुत कुछ खास नहीं है, जेनेरिक पैकेजिंग है, लेकिन इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से बहुत अच्छी पैकेजिंग मैं कहूंगा। mouse को निकाल लेते हैं, देख लेते हैं अंदर और क्या चीजें हैं। साथ में यहाँ पर एक छोटा सा बुकलेट दिया गया है एक रिव्यू देने के लिए और साथ ही एक व्हाट्सएप के ऊपर हेल्प के लिए। एक्स्ट्रा तीन महीने की वारंटी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। mouse को निकाल लेते हैं।
और जो सबसे पहली चीज यहाँ पे देखने को मिलेगी, आपको एक्सपीरियंस करने को मिलेगा, वो है कितना लाइट है ये mouse. और साथ ही यहाँ पर आपको लोगो देखने को मिलेगा EvoFox का, डेफिनेटली ये ग्लो करता है। यहाँ पे आरजीबी के स्ट्रिप्स देखने को मिलते हैं। क्लिक्स जो है काफी अच्छे होने वाले हैं पकड़ने के लिए। यहाँ पर भी हल्का सा आपको ग्रूव देखने को मिलेगा थंब के लिए। और ये जो पीछे का साइड है ये काफी ज्यादा वाइड है, तो ओवरऑल आपके पाम ग्रिप के लिए भी बहुत बेहतर होने वाला है। ओवरऑल mouse जो है एक तरह से सिमेट्रिक डिजाइन के साथ आता है और ब्रेडेड केबल के साथ आता है। यूएसबी ए पोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अच्छा mouse है, इसका इस तरीके से रिव्यू करते हुए ना मुझे मजा आएगा ना आपको देखते मजा आएगा। हमेशा की तरह बेहतरीन बी रोल शॉट्स के साथ करते हैं इसका वंडरफुल सा एक रिव्यू। अब किसकी बारी है, सबसे पहले शुरू करेंगे mouse के सबसे one of the most important factor यानी कि उसके वेट टू बॉडी रेशियो से। तो देखो यहाँ पर जो आपको mouse देखने को मिल रहा है डेफिनेटली 100 ग्राम से नीचे है, 96 ग्राम टू बी प्रिसाइज आपको यहाँ पे बॉडी वेट देखने को मिल रहा है। और साथ ही अगर डायमेंशन की बात कर ले, देखो 12 सेंटीमीटर का mouse है, सामने से पीछे तक 12 सेंटीमीटर रह जाता है। सामने की तरफ जो पोर्शन है उसका जो मोटाई है, उसका जो विड्थ है वो 5.8 सेंटीमीटर देखने को मिलता है। जहां पे आपका ग्रिप बनेगा, जो उठा हुआ भाग है, वहां पर आपको 5.6 सेंटीमीटर का आपको चौड़ाई देखने को मिलता है। और जो इनर साइड है, जो अंदर की तरफ है, वहां सबसे वाइडर है, यहाँ पे 6 सेंटीमीटर आपको देखने को मिलता है। तो पाम रेस्ट करने के लिए बहुत सही रहने वाला है। अगर हाइट की बात करें तो टिप की जो हाइट है वो 1.9 सेंटीमीटर देखने को मिलेगा, मिड में 2.9 सेंटीमीटर का, और पाम जो साइज है मेरा वो 18 सेंटीमीटर है, यानी कि लार्ज पाम साइज है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो mouse जो है छोटे से मीडियम को बहुत अच्छे से एकोमोडेट करता है पाम साइज को, और बड़े पाम साइज होने पर थोड़ा सा आपको क्लॉ ग्रिप लेना पड़ सकता है। तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा small to medium palm size के लिए ये mouse जो है बहुत सही रहने वाला है। अच्छा चलो अब mouse के ओवरऑल डिजाइन की बात कर लेते हैं। देखो mouse जो है सिमेट्रिक एक डिजाइन के साथ आता है, लेकिन एम्बिडेक्स्ट्रियस नहीं है, राइट हैंड वालों के लिए दिया गया है। स्विच का प्लेसमेंट उसी हिसाब से आपको देखने को मिलेगा। हालांकि क्लिक्स बहुत ही सही है और साथ ही जो स्क्रॉल व्हील है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ दबा हुआ है। इंडेक्स फिंगर जो आपके लेफ्ट क्लिक पर बैठा होगा उसे स्क्रॉल व्हील में ले जाने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगा, जल्दी से स्विच कर पाओगे क्योंकि हाइट जो है स्क्रॉल का बहुत ज्यादा नहीं है। ओवरऑल mouse जो है बहुत अच्छा यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है। mouse को पलट लेते हैं, पीछे आपको क्या फीट वगैरह देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इस प्राइस पॉइंट में डेफिनेटली आपको ptfe तो दिखने नहीं वाला है, आपको बढ़िया लेवल का आपको एबीएस फीट देखने वाला है। अब ये जो एबीएस फीट है इसके ऊपर हमने काफी सारी टेस्टिंग किया है, बहुत सही परफॉर्मेंस कर रहा है। एबीएस फीट के हिसाब से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है और साथ ही इस पर लोगो जो है, लाइटिंग जो है बहुत दुरुस्त है, अच्छी लाइटिंग है, काफी सारे लाइटिंग मोड आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। पीछे EvoFox का लोगो देखने को मिल जाएगा। केबल लेंथ की बात कर लेते हैं, ब्रेडेड केबल देखने को मिलता है। ब्रेडेड केबल 1.8 मीटर का आपको देखने को मिल रहा है। अच्छा फीट का कवरेज क्या देखने को मिलता है, देखो इस प्राइस में जब एबीएस का आपको फीट देखने को मिल रहा है तो कवरेज भी बड़ा ही धांसू देखने को मिलता है। अगर ऊपर की बात करें टॉप पार्ट में जो आपको लंबाई देखने को मिलेगा 3.9 सेंटीमीटर का देखने को मिलता है और 1.3 सेंटीमीटर के विड्थ के साथ। वहीं अगर बॉटम की बात करें 4.9 सेंटीमीटर के लेंथ और 2.4 सेंटीमीटर का विड्थ देखने को मिलता है। ये पाथ है जो इस mouse को इतना स्मूथ बनाता है मैट के ऊपर। दोस्तों अब बात करूं एक ऐसे फीचर की जो मुझे वाकई ताजुब में डाल रहा है। जिस प्राइस पर यह mouse लॉन्च हुआ है यानी कि 600-700 रुपए के आसपास, उस प्राइस में जो है आपको यहाँ पे फुल्ली प्रोग्रामेबल स्विच सिस्टम देखने को मिल रहा है। देखो सात बटन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और ये सातों बटन जो है सॉफ्टवेयर के ऊपर प्रोग्रामेबल है। और साथ ही यहाँ पे जो स्विच सिस्टम यूज किया गया है वो भी हुआनो के स्विच सिस्टम यूज किया गया है, यानी कि डेफिनेटली आपको 10 मिलियन की स्ट्रोक्स आराम से मिलने वाले हैं। और साथ ही यहाँ पे आपको गेमिंग के लिए बहुत सही डीपीआई का कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलता है। फॉरवर्ड बैकवर्ड के लिए सेपरेट डीपीआई बटन देखने को मिलता है। कुछ टेस्ट कर लेते हैं, जैसे क्लिक टेस्ट हो गया, रैटल टेस्ट हो गया, स्क्वीज टेस्ट हो गया और साथ ही यहाँ पे पैडल टेस्ट भी हम करके देखेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके सेंसर की। तो यहाँ पे जो आपको सेंसर देखने को मिल रहा है वो हाइपर सेंसर आपको देखने को मिलता है। अब इस सेंसर के अगर डिनोमिनेशन की बात कर ले तो यहाँ पर आईपीएस जो है 32 इंच पर सेकंड, एक्सीलरेशन 12G का देखने को मिलेगा और एफपीएस जो है 4000 का देखने को मिलेगा। पोलिंग रेट थोड़ा सा कम है, थोड़ा ज्यादा हो सकता था, 125 आपको पोलिंग रेट देखने को मिलता है। हालांकि इस बजट में इस कैटेगरी के अंदर सारे ही mouse जो है 125 हर्ट्ज के पोलिंग रेट के साथ ही आते हैं। मैंने इस mouse के ऊपर कई सारे गेम खेल के देख लिया है, GTA 5 खेल लिया है, एपेक्स लीजेंड खेल लिया है और रेड डेड रिडेम्पशन 2 खेल लिया है। तो सारे गेम जो है फर्स्ट क्लास चल रहे हैं। लेकिन अगर आप प्रो लेवल की गेमिंग करना चाहते हो, डेफिनेटली आप भी जानते हो ये mouse उसके लिए नहीं है, आपको बजट बढ़ाना पड़ेगा। चलो सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर सॉफ्टवेयर में जाने से पहले ये बता दूं, इस mouse का जो डीपीआई है वो भी आपको 800 से 6400 का वास्ट जो रेंज है आपको प्रोवाइड करता है और सॉफ्टवेयर में भी जो है ये चीज आप टॉगल कर सकते हो। वैसे सॉफ्टवेयर का लेआउट बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सबसे पहली और सबसे फॉरमोस्ट बात यह है कि आप इंस्टॉल करते वक्त किसी भी तरीके के एंटीवायरस वार्निंग का सामना नहीं करोगे और सॉफ्टवेयर में आपको दो प्रोफाइल बेसिकली देखने को मिलेगा। साथ ही एडवांस फीचर, लाइटिंग और मैक्रो सेटिंग के लिए आपको पैरामीटर्स देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर अगर प्रोफाइल की बात कर ले तो प्रोफाइल कोई भी चूज कर लेते हैं तो उसके अंदर आपको जो है कई सारे ऑप्शन खुल जाते हैं। For an example left click खुल जाएगा, राइट क्लिक खुल जाएगा, मिडिल क्लिक खुल जाएगा। ये सारे जितने बटन हैं फॉरवर्ड बैकवर्ड, इन सारी चीजों को आप कस्टमाइज कर पाओगे। अच्छा, अब किसी भी की को आप सिलेक्ट कर लो तो कई सारे ऑप्शंस आपके सामने खुलेंगे। जैसे for an example standard mouse keys, इसमें आपको left click, right click, middle click, backward, forward, ये सारी चीजें जो है कस्टमाइज कर सकते हो। इसी तरीके से अगर स्पेशल की के अंदर जाते हो तो यहाँ पे डीपीआई, फायर की, एम की ऑफ, यानी कि कोई भी स्विच को आप यहाँ पे बंद कर सकते हो, एलईडी को ऑन ऑफ कर सकते हो और साथ ही कई सारे और ऑप्शंस भी देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से मीडिया है, मीडिया के अंदर आप क्या कर लोगे, इस mouse के कोई भी बटन को आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो प्ले पॉज करने के लिए, प्रीवियस ट्रैक में जाने के लिए या फिर वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए। इसी तरीके से वेब एक फीचर मिल जाता है, इस वेब फीचर के अंदर आप जितने भी ब्राउजिंग फीचर्स हैं वो सारे खुल जाएंगे। और साथ ही अगर बात करें अदर्स में तो यहाँ पे आपको माई कंप्यूटर, कैलकुलेटर और डेस्कटॉप जैसे शॉर्टकट्स जो है वो सिंगल क्लिक पे अचीव करने का जो सहूलियत है आप यहाँ पे देख पाओगे। और अगर एडवांस में चले जाते हो, एडवांस में आपको जो है यहाँ पे फायरिंग इंटरवल जो है, जैसे गेमिंग में आपको फायर करना है single click, double click, triple click, ten click, एक बार क्लिक करोगे दस बार क्लिक हो जाएगा। ये सारी चीजें जो है यहां से आप कस्टमाइज कर सकते हो, एडवांस के अंदर जाना पड़ेगा। और साथ ही अगर आपको mouse के मूवमेंट का स्पीड को टॉगल करना है तो भी वन टू टेन का स्केल है, जितना आपका टेस्ट है, जितना आपका हाथ बैठा हुआ है उस हिसाब से आप यहाँ पे पैरामीटर सेट कर सकते हो। डबल क्लिक के स्पीड को भी जो है आप इंक्रीज कर सकते हो, स्क्रॉल स्पीड को भी जो है आप यहाँ पे टॉगल कर सकते हो। और साथ ही जो डीपीआई की मैं बात कर रहा था, ये सारे डीपीआई जो है यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। और साथ ही आपको last but definitely not least यहाँ पे आपको मैक्रो सेटिंग्स भी देखने को मिल जाता है। gaming mouse है, बिना मैक्रो के कैसे काम चल सकता है, यहाँ पे आप तरह तरह के मैक्रोज जो है अलग अलग कॉम्बिनेशन जो है एक ही कीज के ऊपर इंसर्ट कर पाओगे। तो ये जो चीज है इस mouse को इतना फीचर रिच एक mouse बना देता है। रह गई बात दोस्तों रंगीनियों की, तो दोस्तों यहाँ पे लाइटिंग की कस्टमाइजेशन भी आपको देखने को मिलती है, जहां पे आप ऑफकोर्स जो लाइट्स हैं उसको ऑन ऑफ कर सकते हो और साथ ही इसके ब्राइटनेस को फुल या हाफ में टॉगल कर सकते हो। और छह lighting mode including on off को, यानी कि पांच कर लो और एक ऑन ऑफ वाला, ये सारे जो मोड्स है आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। अच्छा mouse है, दिखने में अच्छा है, फंक्शनैलिटी के हिसाब से भी जोड़ है। और प्राइस के मामले में चलो बात करते हैं। देखो सेवन एट्टी सिक्स रुपीज का ये mouse आता है, सेल में इसका प्राइस और भी ड्रॉप होता है, वहां पे पचास सौ रुपए आपको और ऑफ कई बार देखने को मिल जाता है। वैसे मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी डाल दूंगा, एक कूपन कोड भी छोड़ दूंगा, अगर आपको ये mouse समझ में आ रहा है, आपके काम का है, तो आप जाके वहां से परचेज कर सकते हो। Amazon का भी लिंक रहेगा, ऑफिशियल वेबसाइट का भी रहेगा, जहां पे सबसे सस्ता मिले वहां से उठाना। और एक बार उठा लिया दोस्तों तो अपने भैया को ये वाला mouse बढ़िया से सजाकर अपना डेस्क सेटअप जमाने के बाद एक पिक उठाकर मुझे मेरे Instagram handle at the rate TECH BOX HINDI official पे जरूर शेयर कर देना, क्योंकि मुझे आपको एक फ्री डोमिनोज वाउचर देना है।